अमेरिका में हर कोई ग्लास को तीन चौथाई आइस क्यूब से भर कर पीता है अब मैं जो कहूँगा वो लोगों को पसंद नहीं आएगा जब योगिक संस्कृती में अगर आप एक योगी हैं अगर आप आंतरिक रुपांतरन के मार्क पर हैं आप अपने सिस्टम को संभावना के एक दूसरे आयाम में रुपांतरित करना चाहते हैं फिर आप सिर्फ चार डिगरी अधे की या कम तापमान वाला पानी पीते हैं यानि आपके शरीर का सामान ने तापमान करीब 36 डिगरी सेंटिग्रेट होता है तो आप चालिस या बतिस डिगरी तापमान तक का पानी पी सकते हैं ये पानी पिने का बहतरीन तरीका है अगर आप एक विद्यार्थी है यानि आप ग्यान को ग्रहन करना चाहते हैं आप रुपांतरन की खोज में नहीं हैं आपको सिर्फ ग्यान ग्रहन करने में दिलचस्पी है फिर आपको आठ डिगरी अंतर के साथ पानी पीना चाहिए यानि आप 44 डिगरी और 28 डिगरी तक पानी पी सकते हैं अगर आप एक ग्रिहस्त हैं जिसे किसी रुपांतरण या ग्यान में दिल्चस्पी नहीं है आप सिर्फ अपनी पत्नी और बच्चों और पती को संभालना चाहते हैं सिर्फ यही आपका काम है फिर आप दोनों और 12 डिगरी अंतर के साथ पानी पी सकते हैं उसके आगे किसी के लिए भी अनुकूल नहीं माना जाता तो ये कहना अलोक प्रिये है मगर ये महत्वपून है कि आप जो भी पीएं वो कहीं न कहीं शरीर के तापमान की रेंज में हो उससे अधिक अलग नहीं क्योंकि शरीर के तापमान से बहुत अधिक अलग पानी या किसी अन्य पदार्थ का सेवन करने से शरीर के अंदर पानी के बरताव में गड़बड़ी आ जाती है मैं जानता हूँ कि आईसक्रीम पसंद करने वाले लोग और अब मुझ पर चिलाएंगे मैं सिर्फ आपको आदर्श स्थितियां बता रहा हूँ आप में से कितने लोग आदर्श रेंज में या उसके प्रती चेतन रहना चाहते हैं जहां भी संभव हो वहां उसमें रहना एक अच्छी बात है अगर आपको प्यास नहीं लगती अगर आप पानी नहीं पीते तो कुछ नहीं होगा आप ठीक रहेंगे सिर्फ अमेरिका में अगर आप पानी नहीं पीएंगे तो आप मर जाएंगे कहीं और लोग ऐसे ही पानी नहीं पीते जब उन्हें प्यास लगती है तो वो पानी पीते हैं वरना वे रिगिस्तान में भी ठीक रहते हैं सिर्फ अमेरिका में ठंडे मौसम में हर कोई बोतल लेकर चलता है और लगातार घूंट भरता रहता है क्योंकि मार्केटिंग मशीनों ने उन्हें ये यकीन दिला दिया है कि उन्हें धेर सारा पानी पीना चाहिए पानी का अत्यधिक सेवन खास कर अगर उसे छोटे घूंटों में पिया जाए शरीर सोक लेता है जब वो सोकता है तो सोडियम का स्तर जिसका संतुलन बहुत नाजुक होता है वो कम हो जाएगा इसका असर बाकी शरीर पर भी पड़ता है वो दिखे जरूरी नहीं है मगर मस्तिश्क में सोडियम का स्तर गिरने से मस्तिश्क में सूजन हो जाएगी इसका ये अर्थ नहीं है कि आपका मस्तिश्क बढ़ रहा है सूजन एक तरह की बिमारी है, ठीक है मस्तिश्क का विस्तार नहीं सोडियम तत्व की कमी के कारण उसमें सूजन आ जाती है तो सोडियम की कमी के कारण मस्तिश्क में अधिक पानी चला जाता है जो संतुलन रखने के लिए जरूरी सोडियम की आपूर्ती करने की कोशिश करता है आपके मस्तिश्क में अधिक पानी का मतलब है कि आप अव्यवस्थे तो हो जाएंगे मनोवे ज्यानिक असंतुलन आ जाएगा देखिए अगर आप एक बार में धेर सारा पानी पीते हैं, तो शरीर तै कर लेगा कि कितना सोखना है, कितना बाहर फेकना है. लेकिन अगर आप दिन भर घूट बरते रहेंगे, तो शरीर एक प्रकार से ब्रहमित हो जाता है और जरूरत से अधिक पानी सोख लेता है. लेकिन मान लीजे अभी आप दो लीटर पानी पीते हैं वो सारा शरीर में नहीं जाने वाला जितनी जरूरत होगी वो ले लेगा बाकी बाहर फेक देगा किसी को सिर्फ इसलिए पानी पीने के जरूरत नहीं है क्योंकि आपको लगता है कि ऐसा करना अच्छी चीज़ है जब आपको प्यास लगे तो आपको पानी पीना चाहिए ये पक्का करने के लिए आप परियाप्त पानी पी रहे हैं आप उससे दस प्रतिशत अधिक पीजिए जितने की आपको जरूरत है एक दो कब जादा सिर्फ ये पक्का करने के लिए कि आप कम नहीं पी रहे है साथ ही जब आपको पानी की जरूरत है जब आपको प्यास लगी है अगर आप नहीं पीते तो ये आपके शरीर को नुकसान पहुँचाएगा जब जरूरत पढ़ने पर पानी शरीर में नहीं पहुँचता तो दिल को भारी नुकसान होता है लेकिन जब मैं पानी कहता हूँ तो ये सिर्फ द्रव के रूप में पानी पीना नहीं है आपको अधिक पानी वाले खादे पदार्थ खाना चाहिए अगर आप एक फल खाते हैं तो उसमें लगबग 90 प्रतिशत पानी होता है सबजियों और बाकी चीजों में लगबग 70 प्रतिशत पानी होता है जब आप भोजन करें तो उसे कम से कम आपके शरीर में जलतत्व के प्रतिशत के बराबर होना चाहिए तो आप जो भी खाएं उसमें कम से कम 70 प्रतिशत जलतत्व होना चाहिए इसलिए सबजियों भलों को आपके अहार का हिस्सा होना चाहिए ताकि वो मौझूद रहे